बुलंदशहर के सिकंदराबाद में रविवार की दोपहर को एक फैक्ट्री के बॉयलर फटने से 3 मजदूर गंभीर रूप से झुलस गए, जबकि दर्जनों मजदूर प्रभावित हुए। प्रबंधन ने घायल मजदूरों को उपचार के लिए नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया। हालत गंभीर होने पर तीनों मजदूरों को हायर सेंटर रेफर कर दिया गया। सूचना पर सीओ कोतवाल पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और घटना के बारे में जानकारी ली। जानकारी के अनुसार औद्योगिक स्थित क्षेत्र फैक्ट्री में पुराने टायर गलाने का काम किया जाता था। रविवार की दोपहर अचानक फैक्ट्री का बॉयलर फट गया। बॉयलर फटने से उसकी चपेट में आकर झारखंड निवासी मजदूर कमलेश सरबू अभिनंदन गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं फैक्ट्री में कार्य कर रहे दर्जनों मजदूर भी प्रभावित हुए। प्रबंधन ने घायल मजदूरों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। हालत गंभीर होने पर तीनों मजदूरों को हायर सेंटर रेफर कर दिया गया। सूचना पर सीओ विक्रम सिंह, कोतवाल अवनीश कुमार गौतम पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और घटना के बारे में जानकारी ली। सीओ ने बताया कि प्रथम दृष्टया फैक्ट्री में मानकों को पूरा नहीं करने का मामला सामने आया है। मामले में कार्यवाही की जाएगी। फैक्ट्री का संचालन मानकों की ताक पर रखकर किया जा रहा था। कार्य करने वाले मजदूरों के पास न तो हेलमेट था न ही मास्क। इसके अलावा मजदूरों की सुरक्षा, स्वास्थ्य के लिए भी फैक्ट्री में कोई पुख्ता इंतजाम नहीं थे।
एक हादसा हुआ है, कौन सी कंपनी में हादसा हुआ, कैसे हादसा हुआ, और जो ये कंपनी चलाई जा रही थी जिस तरह से पॉल्यूशन फैला रही है और नाबालिग दिखाई दिया, किस तरह की कार्रवाई की जाती है ऐसे मामलों में?
ऐसे मामलों में तो ऐसा है, आर्मी इंडस्ट्रीज फैक्ट्री है G41 Noida Secunderabad, और यहाँ टायरों को गलाया जाता है, उसका तार निकल आया था और उसमें लोग लगे हुए हैं, तो वो एक बॉयलर फट गया जिससे कि 3 श्रमिक गंभीर रूप से घायल हुए।
जिस तरह से नाबालिग दिख रहे हैं यहाँ।
ऐसा प्रतीत होता है। अब ये चीज़ें जांच का विषय है, देखा जाएगा, उनका आधार कार्ड वगैरह चेक किया जाएगा, जो भी सामने आएगा पता चलेगा।